हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास 10 क्लास 10 की हमार पास exercise 5.2 question 1 to 10 हम complete कर चुके हैं आज हम पढ़ेंगे question number 11 से question number 11 क्या आपके पास statement क्या है statement given है which term of the AP 3,15,27,29 will be 132 more than its 54th term आपसे पूछ रखा है which term of the AP वो AP की कौन से term होगी जो यह AP आपको given है will be 132 जो 132 more than अधिक होगी इसके 54th term से 132 ज्यादा होगी वो कौन से number की term होगी यह हम find करेंगे A is equal to हमारे पास एक sequence दे रखी है 3 into 15 into 27 up to आपके पास एक sequence दी हुई है इस sequence हम क्या निकालेंगे A is equal to क्या आजेगा 3 D is equal to 15 minus 3 करेंगे क्या आजेगा 12 A 54th term निकाल देंगे हम क्योंकि 54th term से 132 अधिक है तो A 54 निकालेंगे A plus 53 D A 54 is equal to A की value 3 plus 53 और D की value 12 A 54 as it is 3 plus दोनों की multiply कर देंगे 636 plus 3 कितना आजेगा 639 A 54 में 132 add कर दिया तो इधर क्या है A 54 639 plus 132 कर देंगे 771 अब हमें बताना है कि 771 किस number की drum है A N के अंदर पूट कर देंगे A N is equal to A plus N minus 1 into D A N हमार पास 771 is equal to A की value 3 plus N minus 1 और D की value 12 771 plus को इधर लिके आए minus 3 आजेगा is equal to N minus 1 into 12 इसमें से minus करेंगे 768 divided by 12 आजेगा is equal to N minus 1 N minus 1 12 से cancel कर देंगे 64 minus 1 को इधर लिके आएंगे plus हो जाएगा N की value मार पास क्या आजेगी 65 तो ये मार पास कौन से number की drum होगी 65 number की drum होगी next है हमार पास question number 12 2 APs have the same common difference कोई भी 2 AP दी हुई है जिन दोनों का common difference same है the difference between their 100 term is 100 उनकी 100 term है उसका difference क्या है 100 what is the difference between their 1000 term उनकी जो 1000 term है उसका difference क्या होगा 2 AP दे रखी है और दोनों का common difference means D दोनों में same है हमारे पास let the first term of AP is A1 and A2 and the common difference is D हमारे पास दो AP की terms दे रखी है एक को A1 मान लिया और दूसरी को A2 से note कर लिया हमने and common difference दोनों का क्या लेके चल पड़े D A100 फर्स्ट से हमने निकाला A100 क्या आजेगा A1 प्लस 99 D और 1000 term निकाल लेंगे तो क्या आजेगा A1 प्लस से 999 D और second AP है जो हमारे पास उसको हमने क्या ले लिया जो second AP है उसके according अगर हम लेंगे तो उसको हमने क्या ना दे रखा उसकी first term को A1 की बजाए A2 लिख रखा है हमने A100 क्या आजेगा A2 प्लस 99 D और 8000 क्या आजेगा A2 प्लस 99 D difference निकाल देंगे दोनों terms का अब first का क्या निकाल लेंगे जब 100 term का difference निकाल लेंगे तो क्या आजेगा आपके पास अब 100 आगया तो value put करते हमार पास क्या आजेगा A1 इसकी first term क्या A1 प्लस 99 D इसकी second first term को ऐसे ही minus करते है minus A2 minus 99 D इससे ये cancel हो जाएगा और इन दोनों का difference given क्या है 100 दे रखा है आपको तो क्या आजेगा A1 minus A2 is equal to 100 equation आगया हमार पास फिर बोल रुका है कि difference इनकी thousand जो term है उसका difference बताओ अब ये thousand term क्या इसकी A1 प्लस से 999 D minus कर देंगे इसकी thousand term क्या है A2 minus 999 D is equal to अब इससे ये cancel हो जाएगा क्या आएगा A1 minus A2 आजेगा और first जो equation उसमें देखा from first first से हमार पास A1 minus A2 की value क्या थी 100 तो यहां भी A1 minus A2 क्या हो गया 100 हो गया तो हमार पास इनकी जो 100 term है उसका difference भी 100 और इनकी thousand term निकाल लेंगे उसका difference भी क्या आएगा हमार पास है 100 Next है question number 13 How many 3 digits numbers are divisible by 7 कितने ऐसे digits How many 3 digits 3 digits कितने है number are divisible by 7 7 से divisible है 3 digits हमार कहां से शुरू होते है 100 से शुरू होते है और कहां तक होते है 9, 9, 9 तक होते है 3 digits अब इनके बीच में बताना है 7 से divisible first 3 digit number that is divisible by 7 सबसे पहले बोल निकालेंगे सबसे छोटे से छोटा जो 7 से divide होता है 3 digits में 101 भी नहीं होता 2 भी नहीं होता 3 भी नहीं होता और 4 भी नहीं होता क्या आजेगा 105 105, 7 से divisible होगा इसके next time क्या आएगी plus 7 कर देंगे हम क्योंकि 7 से divisible है तो क्या आजेगा 112 आजेगी इसी तरह हमार पास क्या आजेगी 105, 112, 119 up to last time हमें निकालनी है अब last time 990 9 है हमार पास इसके लिए हमें कैसे निकालना होगा इसको हम divide करके देखेंगे इसको 7 से divide कर देंगे 7 1 जा 7 2 आजेगा 7 4 जा 28 1 इसमें से 5 minus कर देंगे क्योंकि अगर यहां पर हमार पास नहीं आए 5 minus कर देंगे तो यह क्या होजेगा 4 यह 4 होगया तो यह 4 पूरा डिवाइड आजेगा तो यह क्या आजेगी 994 यह हमार पास इसकी last time अब हमार पास देखो 1st time होगई इसका common difference D आजेगा और An अब हमार पास 994 आगई यह निकाल देग किस number की ट्रम में is the maximum possible 3 digit number that is divisible by 7 series क्या बनी 105, 112, 119 up to 994 A is equal to 105 D is equal to इसमें से minus कर देंगे 7 आजेगा और An is equal to 994 An is equal to A plus N minus 1 into D An 994 is equal to A 105 plus N minus 1 D की value 7 994 plus को इदर लेके minus 105 is equal to N minus 1 into 7 इसमें से minus कर देंगे 889 divided by 7 आजेगा is equal to N minus 1 इसको 7 से divide करेंगे 127 पे divide होगा N is equal to इसको उदर लेके आए प्लस होजेगा 127 प्लस 1 कितना आजेगा 128 Next question number 14 How many multiples of 4 lie between 10 and 250 आपको यह बताना है कि 4 के से कितने multiples हैं जो 10 और 250 के बीच में lie करते हैं अब first multiple क्या आया 4 और last क्या आएगा 250 को 4 से divide करके देख लेंगे 250 को अगर हम 4 से divide करेंगे तो क्या आजेगा 4 6 जा 24 1 4 2 जा 8 क्या आया 2 आगया इसमें से 2 माइनस कर देंगे 248 हो जाएगा तो last हमारे पास क्या आजेगा 248 जो 4 से divisible है तो क्या आजेगी sequence 10 के बाद हमारे पास कौन है divisible 12 है क्योंकि 10 तो divide होतता नहीं 4 से तो क्या देखते हैं 12 आगया 16 20 अप टू 248 A is equal to 12 D is equal to 16 minus 12 4 आजेगा और A N is equal to 248 A N is equal to A plus N minus 1 into D A N 248 A हमारे बास 12 है plus N minus 1 और D की value 4 248 plus 12 को इदर लेके आएगे minus 12 is equal to N minus 1 into 4 minus कर देंगे 236 by 4 4 से cancel कर दिया 59 is equal to N minus 1 अब इदर हमारे पास N minus 1 है 59 और इदर इसको लेके जाएगे plus 1 हो जाएगा क्या आजेगा 60 तो इसके हमारे पास कितने multiples हैं 60 multiples हैं जो 10 और 250 के बीच में लाई करते हैं Next है हमारे पास question number 15 For what value of N N की वो क्या value होगी are the Nth term of the two APs आपको 2 AP दे रखी है इनकी जो N term से उसकी value क्या होगी is equal कि S in AP की हमें एक sequence दे रखी है दो APs की इन AP की जो sequence हो से हमें बताना है कि ये वो कौन से number के term होगी जो इन दोनों AP की equal होगी means जैसे दोनों की A 10th number की term equal है या फिर 15 number की equal है ऐसे करके देखना हमें फॉस्ट AP क्या दे रखा 64, 65, 67 अब A is equal to क्या है 63 D is equal to minus कर देंगे 65 minus 63 2 आजएगा और Nth term निकालेंगे A N plus A minus A plus N minus 1 into D A अमार पास क्या है 63 plus N minus 1 और D की value अमार पास क्या है 2 63 plus 2 N minus 2 अब multiply कर दिया यहां पे 63 minus 2 क्या आजएगा 61 plus 2 N इसको equation first मान लिया दूसरी हमार पास sequence क्या दे रखिया 3 into 10, 17 अब टू A मार पास क्या आजएगा 3 D हमारे पास 10 minus 3 7 A N is equal to A plus N minus 1 into D A N हमारे पास as it is A मारे पास 3 plus N minus 1 और D की वाले पास 7 3 plus 7 N की 7 N 7 बन जएगा minus 7 3 minus 7 क्या आजएगा minus 4 और 7 N इसको अब ने क्या दे दिया equation number 2 नाम दे दिया अब क्या दे रखिया किनके कौन से नम्स हमें वो नम्बर मिलेगा जब दोनों की इकवल होगी दोनों की ये ट्रम तो दोनों को मिकवल पूट कर देंगे N इस ट्रम अब 61 प्लस इस गिवन देट N इस ट्रम ओफ एप आर इकवल 61 प्लस 2 N में से टू जाएगा 5 N अब 5 को इदर लेके आएंगे 65 by 5 कैंसल कर देंगे क्या हैगा 13 N is equal to हमारे पास क्या है 13 Next है Question number 16 Question number 16 की क्या है Determine the AP आपको एक AP Determine the AP Whose third term is this 16 आपको एक AP निकालना है जिसकी third term क्या है 16 Means A3 is equal to हमारे पास क्या हो गया 16 And 7th term exits the 5th term by 12 और 7th term है वो उसके 5th term से 12 ज्यादा है It means हम A7 minus A5 is equal to क्या लिख सकते है 12 तो अब हम AP Find करेंगे A3 हमारे पास क्या है 16 A3 को हमने क्या लिख दे A plus 2D is equal to 16 और A7 minus A5 कितना है 12 A7 को हम क्या लिख सकते है A plus 6D minus 5 को क्या लिख सकते है A plus 4D और इसको हम ऐसे लिखेंगे A plus 6D minus A plus 4D is equal to 12 अब minus को अंदर लेके गए दोनों minus हो जाएंगे अब A से A cancel 6 में से 4 जाएगा 2D is equal to 12 D is equal to 12 by 2 cancel होगे D की value हमारे पास क्या आजाएगी 6 putting this value in equation first first equation क्या थी A3 A3 हमारे पास क्या है 16 A plus 3 को क्या लिख सकते है 2D 2 और D की value 6 आगे is equal to 16 6 to 12 इदर लेके आए minus हो जाएगा A की value 4 अब first रम क्या आगे 4 second रम क्या आजाएगी 4 plus 6 है 10 10 plus 6 है 16 और 16 plus 6 है 22 अप्टू ऐसे ही चलती रहेगे मारे पास next is 17 find the 20th रम from the last रम of the A P 3 8 13 अप्टू 253 आपको ये दे रखा है की find the 20th रम इसके हमें 20th रम find करने और कहां से from the last रम पिछे से हमें कौन सी find करने 20th रम और ये एपी है अब ये एपी हमारे पास के एपी हमारे पास देर की 3,8,13 अप्टू 253 इस एपी इन बिटेन रिवर्स ओर पिछे से गर हमें चेक करना है तो रिवर्स ओर मिलेंगे हम रिवर्स ओर में लास्ट इस इट क्या है 253 अब इस से पहले वाली टरम कैसे बनाएंगे इनका डिफरेंस कितना है 5 तो इनका 253 से पहले 5 माइनस कर देंगे 248 इसमें से फिर 5 माइनस करेंगे 243 अब टू कहां तक आजेगी 13,8 और 3 रिवर्स कर दिया हमने a is equal to 253 होगा d is equal to इसमें से ये माइनस कर देंगे क्या आजेगा minus 5 और n हमारे पास क्या निकालना है 20 च्रम a 20 is equal to a plus n minus 1 into d a 20 is equal to a plus n minus 1 into d n हमारे पास क्या है 20 20 minus 1 क्या आजेगा 19 d a हमारे पास क्या है 253 plus 19 और d की वैल्यू minus 5 253 plus minus minus 19 5 जा 95 253 में से 95 को minus करेंगे क्या आएगा 158 next है question number 18 the sum of the fourth and eighth term of any piece 24 given में क्या है fourth और eighth term का sum तो इसको हम क्या लिखेंगे a 4 plus a 8 is equal to 24 and the sum of the sixth and tenth term sixth term a plus six plus a tenth a 10 is equal to 44 find the first three terms of n ap ap की पहले तीन term से find करो अब देखो an का formula है मारे पास a 4 a 4 को हमने क्या लिख लिए a plus 3d a 8 को हमने क्या लिख लिए a plus 7d a 6 a 6 को a plus 5d और a 10 को a plus 9d अब इसको equation में solve करेंगे a 4 plus given मारे पास क्या a 4 4th और 8 तरम 24 है सम और 6 और 10 तरम का 44 a 4 plus a 8 को क्या लिख लिखेंगे a plus 3d a plus a plus 7d is equal to 24 a plus a 2a और 7 plus 3 10d is equal to 24 2 common लिख लिखेंगे आएगा a plus 5d is equal to 24 को क्या लिख देंगे 2 into 12 2 से 2 cancel हो गया क्या आजेगा a plus 5d is equal to 12 दूसरी क्या है a 6 a 6 को लिखेंगे a plus 5d plus 10th को a plus 9d is equal to 44 a plus a 2a और 5 plus 9 14d is equal to 44 दूनों में से 2 common लिख a plus 7d is equal to 2 से 2 cancel हो जगा 22 बचे गए याँप इसको equation 2 1st और 2nd equation को solve करेंगे a plus 5d is equal to 12 a plus 7d is equal to 22 subtract कर देंगे यह cancel हो जगा 5 minus 7 minus 2d 12 minus 22 is equal to 10 by 2 cancel हो के d की value मारे पास क्या आजाएगी 5 putting this value in equation 1st इसको equation 1st में put करेंगे 1st equation क्या है a plus 5d is equal to 12 a plus 5d की value 5 into is equal to 12 a 5 5 25 इदर लेके आए 12 minus 25 a is equal to minus 13 आजाएगा आपके पास हमीं क्या find करने इसकी पहली 13 और d plus 5 minus 13 plus 5 minus 8 आएगा a3 a3 को क्या लिखेंगे a2 plus d a2 minus 8 है और d यमारे पास plus 5 क्या आजेगा minus 3 तो a p के हमारे पास a drum आगई minus 13 minus 8 and minus 3 ये तीन drums आगई next है 19 सुबह राव started work in 1995 at an annual salary of a rupees 5000 कि सुबह राव ने 1995 में एक है काम वर्क एक है work start किया और वहाँ पे उसकी एन्वल जो salary है वो कितनी है 5000 and received an increment of rupees 200 each year और हर साल 200 रुपय का उनको increment मिलता है in which year did his income reach rupees 7,000 कौन कितने साल के बाद या किस year में उनकी जो salary है वो 7,000 हो जाएगी ये देखते हैं देखो अब AP मर पस क्या आजएगी 5000 से start है उसकी हर साले increment लग रहा है 200 रुपीज का तो second year में क्या आजएगी 5000 200 उससे बाद क्या आजएगी फिर 200 का increment हो जाएगा 5000 400 अब टू कब हमारे पास वो कितने होगी 7,000 अब A is equal to 5000 D is equal to second में से minus कर देंगे 5,200 में से 5,000 minus करते क्या आया 200 अब हमारे पास हमने मान लिए कि end term end year के बाद उसकी salary 7,000 हो जाएगी इट मिन्स A N plus is equal to A plus N minus 1 into D A N हमारे पास क्या है 7,000 is equal to 5,000 plus N minus 1 into D यह हमारे पास 200 है अब 7,000 ही दर लेके है minus 5,000 is equal to N minus 1 into 200 इसमें से minus करेंगे 2,000 इसको इदर लेके हैंगे divide में क्या आजेगा 10 पे cancel होगे N minus 1 is equal to 10 इसको इदर लेके हैंगे N is equal to 11 so in 11 years 11 साल के बाद उसकी सेलरी 7,000 रुपीज हो जाएगी next हमारे पास question number 20 रामकली सेव रुपीज 5 in the first week of a year रामकली ने किसी साल के first week में 5 रुपीज सेव की and then increased हर वीकली सेविंग by रुपीज 1.75 और जो उसकी वीकली सेविंग है उसमें कितना increase कर रही है वो 1.75 हर वीक में increase कर रही है if in the nth week nth week में हर वीकली सेविंग becomes रुपीज 20.75 अब कितने साल के बाद उन्होंने बोल दिया कि n week के बाद उसकी जो saving है वो 20.75 हो जाएगी find n उससे इनकी value find करो तो कितने वीक के बाद ये निकालना है n निकालने है a is equal to हमारे पास क्या है 5 क्योंकि starting में उसने कितने रुपे से start किया 5 से d is equal to हर बार increment कितना increase कर रही है 1.75 increase कर रही है और an is equal to 20.75 कब उसका 20.75 हो जाएगा an is equal to a plus n minus 1 into d an हमारे पास क्या 20.75 is equal to a5 plus n minus 1 और d की value 1.75 20.75 इसमें से minus कर देंगे 5 is equal to yes it is इसमें से minus कर दिया 5 क्या आजेगा 15.75 इदर ये multiply इदर आएगा divide में आएगा is equal to n minus 1 n minus 1 is equal to इसको हम 15.75 by 1.75 इसका अगर हम point अटाएएगे by 100 इसका अटाएगे उपर 100 100 100 cancel अब इसको अगर हम cancel करेंगे तो किस पे cancel होगा 9 पे n minus 1 is equal to 9 minus 1 को उदर लेकिया plus हो गया n की value हमारे पास क्या आजेगी 10 तो हम क्या बोल देंगे कि 10 वीक के बाद उसकी जो increment है उसका जो increased है वो होगे कितना हो जाएगा 20.75 हो जाएगा ये थी हमारी exercise 5.2 ओके थैंक्यू